Hello everyone, my name is Manisha Bairagi, welcome to MLT Education Point. आज का हमारा टॉपिक है Giardia lamblia. ये इंपॉर्टेंट है point of view main exam and competitive exam, ठीक है। Giardia lamblia का नाम जो है वो आपने सुना ही होगा। ये क्या है, एक कॉमन पैरासाइट है जो कि डिस्ट्रीब्यूट है वर्ल्ड में, ठीक है। Giardia lamblia जो है, Giardia lamblia सभी ने सुना होगा। और हैबिटेट इसकी कहाँ होती है, यानी कि जब हमको इन्फेक्शन होता है, यानी कि Giardia lamblia पैरासाइट जो है हमारी बॉडी के अंदर इंटर होता है, तो सबसे पहले जो है इसकी कहाँ साइट, ऐसी कौन सी साइट होती है जहाँ पे ये हमको इन्फेक्शन कोज करता है और जहाँ पे जाकर ये क्या करता है, डिवाइड इसका होता है और मैच्योर जो है वो होता है, ठीक है। तो ये जाता है हमारे इंटेस्टाइन में, ठीक है, इसीलिए इसको क्या कहते हैं, इंटेस्टाइनल फ्लैजिलेट्स, ठीक है। इससे पहले हमने पढ़ा था कि अमीबा, अमीबा वो क्या है, यह भी एक प्रोटोजोआ है और वो भी क्या था, प्रोटोजोआ था, ठीक है। बट इसे हम क्या कह रहे हैं, इंटेस्टाइनल फ्लैजिलेट्स, और उसे हम कह रहे थे अमीबा। यानी कि अमीबा में क्या हो रहा था कि वो जो है उसका मूवमेंट जो है वो उसके सूडोपोडिया के द्वारा हो रहा था, ठीक है। अमीबा में एक फिंगर लाइक प्रोजेक्शन सूडोपोडिया जिसे हम कहते हैं वो प्रेजेंट होता है, उसके द्वारा वो मूवमेंट करता है। बट Giardia lamblia ये क्या है, एक फ्लैजिलेट्स है, ठीक है। तो फ्लैजिलेट्स में क्या होता है, इसमें फ्लैजिला प्रेजेंट होते हैं जिनके द्वारा ये लोकोमोशन शो करते हैं। लोकोमोशन यानी कि एक जगह से दूसरी जगह चलकर जाना, ठीक है। तो हाँ, बात कर रहे थे हमारे इंटेस्टाइन में प्रेजेंट होते हैं। इंटेस्टाइन में कहाँ पे, duodenum and upper part of jejunum, यानी कि डिओडिनम कहाँ पे होता है, आपके स्मॉल इंटेस्टाइन, ठीक है। और जेजुनम, जेजुनम भी आपके स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है। जब स्मॉल इंटेस्टाइन स्टार्ट होती है और स्टमक जो है वो खत्म होता है तो वहाँ पे प्रेजेंट होता है डिओडिनम, ठीक है। उस डिओडिनम में और डिओडिनम के बाद में जो मिडिल पार्ट होता है इंटेस्टाइन का, स्मॉल इंटेस्टाइन का, वो होता है जेजुनम। तो जेजुनम का अपर पार्ट यानी कि डिओडिनम और जेजुनम के बीच में भी प्रेजेंट होता है, डिओडिनम में भी प्रेजेंट हो सकता है, ठीक है। और जेजुनम के बाद का पार्ट कौन सा होता है फ्रेंड्स, इलियम। इलियम के बाद से क्या स्टार्ट हो जाता है, लार्ज इंटेस्टाइन, ठीक है। तो ये इसकी हैबिटेट जो होती है वो मेनली कहाँ पे होती है, डिओडिनम की सरफेस पे और जेजुनम की सरफेस पे, ठीक है। ये कहाँ है, इंटेस्टाइन में, ठीक है। मार्फोलॉजी इसकी क्या है, इट हैज़ टू फॉर्म, यानी कि uh, इसकी मार्फोलॉजी जो होती है वो दो फॉर्म में होती है, एक तो होती है ट्रोफोजोइट और एक होती है सिस्ट। अमीबा में हमने पढ़ा था कि उसमें तीन स्टेज थी, ट्रोफोजोइट, प्रीसिस्टिक और सिस्ट स्टेज, ठीक है। इससे प्रीवियस लेक्चर में हम अमीबा के बारे में डिटेल में पढ़ चुके हैं, तो उसका वीडियो आप वहां पे जाके देख लेना, ठीक है। तो इसमें दो फॉर्म प्रेजेंट होते हैं, ट्रोफोजोइट और सिस्ट। सबसे पहले देखते हैं ट्रोफोजोइट। ट्रोफोजोइट क्या होता है, एक leaf like motility and tennis racket shape, यानी कि लीफ लाइक एक पत्ती के जैसे आकार की इसकी मोटिलिटी होती है, शेप इसका वैसा होता है, या फिर पियर शेप, पियर तो आपने खाए होंगे तो उसके जैसा शेप भी होता है, या फिर आप टेनिस खेलने का शौक तो रहता ही है सभी को, मुझे भी है, ठीक है। तो जो रैकेट होता है अपना, ठीक है, आपको ये दिख रहा होगा, तो ऊपर का जो रैकेट होता है अपना, ये ऐसा ही शेप उसका होता है, ठीक है। अगर इन फ्लैजिला को हटा दे तो ये ऊपर का शेप जो है नीचे अगर अपन वो डंडी लगा दे तो ऐसा ही आपको टेनिस जब हम खेलते हैं वो बैडमिंटन होता है तो ये ऊपर का जो रैकेट होता है, ठीक है, उसके जैसा आपको शेप इसका दिखाई देता है या फिर पियर के जैसा दिखाई देता है, ठीक है। उसके बाद में ये जो होती है लेंथ इसकी होती है टेन टू ट्वेंटी माइक्रोमीटर। ये लेंथ जो होती है इसकी कितनी होती है, दस से बाई दस से बीस माइक्रोमीटर। और इसकी विड्थ कितनी होती है, टेन टू फिफ्टीन माइक्रोमीटर, ठीक है, या फिर फाइव टू फिफ्टीन माइक्रोमीटर भी हो सकती है। उसके बाद dorsal surface is convex and ventral surface is convex, concave यहाँ पे लिखा है, ठीक है। यानी कि डोर्सल सरफेस यानी कि इसकी ऊपर की सरफेस जो होती है वो आपको दिखाई दे रही है कौन सी, कौन से कौन से दिखाई दे रही है, कॉन्वेक्स, ठीक है। और वेंट्रल सरफेस जो है आपको कॉन्केव दिखाई दे रही है, यानी कि ये घुमावदार जो है इसको हम कह रहे हैं कॉन्वेक्स, ठीक है। और यहाँ से जो सरफेस स्टार्ट हो रही है इसे हम कह रहे हैं ये वेंट्रल सरफेस, ठीक है। ये कौन सी है, डोर्सल सरफेस, ये कौन सी है वेंट्रल सरफेस, और ये कौन सी है कॉन्वेक्स, ठीक है। ये कौन सी है कॉन्वेक्स, और ये इस सरफेस को हम क्या कह रहे हैं कॉन्केव, ठीक है, क्या कह रहे हैं कॉन्केव, ठीक है। ये कौन सी सरफेस है डोर्सल, ये कौन सी है ये वेंट्रल, ठीक है, ये कौन सी है कॉन्केव, और ये है हमारी कॉन्वेक्स, ठीक है। अब ट्रोफोजोइट इज बायलेटरली सिमेट्रिकल, यानी कि ट्रोफोजोइट जो होता है वो बायलेटरली सिमेट्रिकल होता है। बायलेटरली मतलब कि दोनों तरफ, सिमेट्रिकल मतलब कि समित, यानी कि दोनों तरफ एक जैसा, यानी कि इनमें क्या होता है कि हर चीज जो है वो पेयर में प्रेजेंट होती है। पेयर में कैसे, जैसे हम इसको अगर एक साइड देखें, इसका केवल लेटरल सरफेस देखें, यानी कि इधर का पोर्शन देखें उधर का हटा दे, तो आपको दिख रहा होगा एक न्यूक्लियाई इधर भी है, एक न्यूक्लियाई उधर भी है, ठीक है। चार फ्लैजिला इधर भी है, चार फ्लैजिला उधर भी है, एक सकलिंग डिस्क इधर भी है, एक सकलिंग डिस्क इधर भी है, ठीक है। तो आपको ये बाइलेटरिकली, बाई मतलब कि दो, ठीक है, बाइलेटरिकली लेटरल यानी कि लेटरली बाई यानी कि दोनों तरफ से लेटरली सिमेट्रिकल यानी कि एक जैसा दिखाई दे रहा है, ठीक है। बाई मतलब कि दोनों तरफ, ठीक है, लेटरली मतलब कि दोनों लेटरल साइड, एक लेटरल साइड ये वाला देखे तो ठीक है, या फिर ये वाला, और सिमेट्रिकल मतलब कि एक जैसा, ठीक है, तो यानी कि दोनों तरफ आपको एक जैसा दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब इस ट्रोफोजोइट के अंदर क्या क्या प्रेजेंट होते हैं, इस ट्रोफोजोइट के अंदर जो है वो four pair of flagella present होते हैं, यानी कि पेयर ऑफ फ्लेजिला यानी कि फोर पेयर में, चार पेयर में इधर भी है, चार पेयर में आपको फ्लेजिला इधर भी मिलेंगे। फ्लेजिला का काम क्या होता है, मूवमेंट का काम होता है, इसमें लोकोमोशन का काम यह करते हैं, यानी कि एक जगह से चल के दूसरी जगह जाना, ठीक है। उसके बाद एक्सोनीम इसमें प्रेजेंट होता है। ये एक्सोनीम क्या होता है, एक तरीके से फ्लेजिला का इंट्रासेल्यूलर स्ट्रक्चर होता है। आपको दिखाई दे रहा होगा कि ये एक्सोनिम यहाँ से स्टार्ट हो रहा है और ये फ्लैजिला इधर से निकल रहा है, इधर से निकल रहा है, यहाँ से भी ये फ्लैजिला यहाँ से निकल के आ रहा है, ठीक है। तो इसका इंट्रासेल्यूलर स्ट्रक्चर होता है, प्लस ये क्या करता है, उसको न्यूट्रिएंट भी प्रोवाइड करता है। फ्लैजिला को न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करने के साथ साथ इस सेल को सपोर्ट भी प्रोवाइड करता है। कौन? एक्सोनिम, ठीक है। उसके बाद इसके अंदर क्या प्रेजेंट होते हैं, न्यूक्लियाई प्रेजेंट होते हैं, न्यूक्लियस प्रेजेंट होते हैं, एक न्यूक्लियस ये और एक न्यूक्लियस ये। इन न्यूक्लियस के अंदर जो है वो कैरियोसोम प्रेजेंट होते हैं। क्या प्रेजेंट होते हैं? कैरियोसोम। ये न्यूक्लियस है, इस न्यूक्लियस के अंदर आपको दिखाई दे रहा होगा डॉट डॉट, ये दोनों सर, दोनों साइड प्रेजेंट है, इन्हें हम कह रहे हैं कैरियोसोम, ठीक है। कैरियोसोम में क्रोमेटिन मटेरियल प्रेजेंट होते हैं जो कि क्या करता है, इसके जब इसका डेवलपमेंट होता है बाइनरी फिजन के द्वारा, ठीक है, तो उसमें हेल्प करते हैं, यानी कि इसके मैच्योर होने में, उसके ग्रो करवाने में हेल्प करते हैं, ठीक है। उसके बाद इसमें और क्या प्रेजेंट है, सकलिंग डिस्क प्रेजेंट है। क्या प्रेजेंट है? ये सकलिंग डिस्क आपको दिखाई दे रही होगी, ठीक है। इस सकलिंग डिस्क क्या करती है, इसको एडेशन प्रोवाइड करती है। एडेशन मतलब कि यानी कि जब ये हमारी बॉडी में इंटर करता है ट्रोफोजोइट, ठीक है, तो ट्रोफोजोइट क्या करता है, इंटर नहीं सॉरी सिस्ट इंटर करेगा, उसके बाद ट्रोफोजोइट। बट ये ट्रोफोजोइट जब हमारी बॉडी में इंटर करने के बाद में, सिस्ट इंटर करने के बाद में ट्रोफोजोइट आप जब डिओडिनम में जो है वो मैच्योर होने लग जाता है, तो ये क्या करता है, इसको अटैच करने का काम करता है। एडिशन यानी कि वहाँ पे रहने का, जैसे इसकी म्यूकोजल इसकी सरफेस जो होती है उसको पकड़ने का काम करता है, ठीक है, उसको एडहेयर करके रखता है, ठीक है। उसके बाद इसमें क्या प्रेजेंट होती है, ये पैराबेसल बॉडी प्रेजेंट होती है, जिसे हम कहते हैं पैराबेसल बॉडी, ठीक है। ये भी सपोर्ट प्रोवाइड करती है किसको, एक्सोनिम को। ये हमारी एक्सोनिम है, ठीक है, ये बेसल बॉडी और पैराबेसल बॉडी प्रेजेंट है, ये एक्सोनिम को सपोर्ट प्रोवाइड करती है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमने काय में पढ़ी, ट्रोफोजोइट में। अब हम बात करते हैं सिस्ट के बारे में, ठीक है। ट्रोफोजोइट आई होप आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। ओवल शेप जो है इसका ट्रोफोजोइट होता है, आपको दिख रहा होगा क्लियरली, इसका शेप जो है वो ओवल शेप्ड है। इसमें क्या है, थिक वाल प्रेजेंट होती है, ये थिक वाल प्रेजेंट होती है जो कि इस सिस्ट को क्या करती है, सपोर्ट प्रोवाइड करती है, ठीक है। एक्सोनिम इसमें प्रेजेंट होती है, एज जैसे एक्सोनिम का फंक्शन जो ट्रोफोजोइट में था, एज वेल एज सिस्ट में भी इसका वही फंक्शन होगा, ये इसको न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करेगी, ठीक है, और सेल को सपोर्ट प्रोवाइड करती है। इसके अंदर बस डिफरेंस इतना सा है कि इसके इसमें फ्लैजिला नहीं प्रेजेंट होते हैं और न्यूक्लियस जो होता है इसमें इसमें दो होता है, ठीक है, इसमें आपको दो दिखाई रहा होगा, दो दो पेयर में होता है। इसी प्रकार इसमें फोर पेयर में होता है, यानी कि अगर आप इसको ऐसा देखें तो दो न्यूक्लियस आपको इधर मिलेंगे और दो न्यूक्लियस आपको इधर मिलेंगे। एक्सोनिम भी इसमें ही होता है, यह भी पेयर में होता है, एक एक्सोनम इधर और एक एक्सोनम इधर होता है, ठीक है। तो ये क्या होता है, बायलेटरल सिमेट्रिकल होता है, यानी कि आप अगर इसको लेटरल सरफेस से देखो सिस्ट को भी और ट्रोफोजोइट को होगे तो आपको सेम वैसा ही दिखाई देगा जैसे एक साइड है, ठीक है। उसके बाद लेंथ इसकी कितनी होती है, टेन टू फोर्टीन माइक्रोमीटर इसकी लेंथ होती है, स्मॉल होता है देन किससे, ट्रोफोजोइट से। ट्रोफोजोइट की लेंथ कितनी थी फ्रेंड्स, टेन टू ट्वेंटी माइक्रोमीटर, ठीक है, और सेवन टू टेन माइक्रोमीटर विड्थ इसकी होगी, ठीक है।
It contain four nuclei, axoneme and basal body. मैंने आपको बताया अभी कि इसमें एक्सोनियम प्रेजेंट होते हैं, फोर न्यूक्लियस प्रेजेंट होते हैं पेयर में, बेसल बॉडी प्रेजेंट होती है, ये बेसल बॉडी है, ठीक है, ये बेसल बॉडी। उसके बाद it is infective form for man. ये इंपॉर्टेंट है कि मेन के लिए इन्फेक्टिव फॉर्म जो है वो कौन सा होता है, ठीक है, यानी कि इन्फेक्टिव फॉर्म जो होता है मैन के लिए वो होता है सिस्ट, यानी कि मैन को इन्फेक्शन कैसे होगा, ठीक है। मैन जब कोई कंटामिनेटेड वाटर या कंटामिनेटेड फूड खाता है, उसमें जिसमें मतलब कि कोई भी खाना हमने खाया, कोई भी पानी हमने पिया जिसमें सिस्ट प्रेजेंट है, ठीक है, कौन सा सिस्ट, मैच्योर सिस्ट, ठीक है, मैच्योर सिस्ट अगर उस पानी में या उस खाने में प्रेजेंट है और वो अगर अपन खा लेते हैं तो हमें Giardia lamblia जो है वो इन्फेक्शन इन्फेक्शन जो है वो हो जाता है, वो पैरासाइट हमारे अंदर इंटर करके उसके लाइफ साइकिल को कंप्लीट करता है, ठीक है। तो ये हमने पढ़ा इसकी मार्फोलॉजी के बारे में। अब हम पढ़ते हैं इसकी लाइफ साइकिल के बारे में, ठीक है फ्रेंड्स। अब हम बात करते हैं इसकी लाइफ साइकिल के बारे में, ठीक है। मैंने अभी आपको बताया कि मैन को इन्फेक्शन जो है वो किसके द्वारा होता है, ऐसा फूड या ऐसा पानी पीने से या ऐसा खाना खाने से जिसमें कि कंटामिनेटेड सिस्ट जो है वो प्रेजेंट है, यानी कि इन्फेक्टेड सिस्ट जो है वो प्रेजेंट है फूड में या वाटर में, ठीक है, और वही कंटामिनेटेड वाटर अपन खा पी लेते हैं और फूड अपन खा लेते हैं तो यह सिस्ट जो है वो अपने अंदर चला जाता है, ठीक है। Acquire infection by ingestion of cyst, यानी कि आप ऐसा खाना खा रहे हो या ऐसा पानी पी रहे हो जिसमें सिस्ट जो है वो प्रेजेंट है तो उसके द्वारा इन्फेक्शन आपको हो सकता है, ठीक है। मेनली कितने सिस्ट जो है वो इन्फेक्टेड करने के लिए कैपेबल होते हैं, तो 20 से 25 सिस्ट जो है अगर प्रेजेंट है, ठीक है, आपके वाटर में या खाने में, तो आप इन्फेक्शन हो, आपको इन्फेक्टेड इन्फेक्शन जो है वो हो सकता है। अगर 20 से 25 सिस्ट से कम है तो उसमें कम चांसेस रहते हैं इन्फेक्शन के, ठीक है। उसके बाद एंसिस्टेशन इन डिओडिनम, एंसिस्टेशन यानी कि सिस्ट से ट्रोफोजोइट में आने की प्रोसेस, ठीक है, यानी कि जैसे ही सिस्ट हमारी बॉडी के अंदर इंटर करता है तो 30 मिनट के बाद ये जो है सिस्ट है ट्रोफोजोइट में इसका कन्वर्जेशन होने लग जाता है, यानी कि ट्रांसपोर्टेशन इसका होने लग जाता है सिस्ट से ट्रोफोजोइट में। After 30 minute of get enter into the large sorry small intestine of the cyst, यानी कि सिस्ट जैसे ही आपकी बॉडी में इंटर करता है, आपके इंटेस्टाइन में जाता है, तो 30 मिनट के बाद जो है वो एंसिस्टेशन जो है वो होने लग जाता है, सॉरी एग्जिस्टेशन। और एग्जिस्टेशन मतलब क्या होता है, सिस्ट से ट्रांसपोर्ट होता है ट्रोफोजोइट, ठीक है। और ये एंसिस्टेशन कहाँ पे होता है, डिओडिनम है। मैंने आपको पहले ही बताया कि इसकी हैबिटेट कहाँ पे होती है, स्मॉल इंटेस्टाइन का first part duodenum and the middle part of the jejunum in the, यानी कि जिएजुनम और डिओडिनम के बीच में या फिर डिओडिनम में भी हो सकता है, ठीक है। उसके बाद एग्जिस्टेशन जैसे ही होता है, यानी कि 30 मिनट बाद जो है वो ट्रोफोजोइट क्या हो जाता है, रिलीज होने लग जाता है सिस्ट में से, ठीक है। अब ट्रोफोजोइट जो है वो रिलीज हो गया है आपके डिओडिनम में फाइनली, ठीक है। उसके बाद वो मल्टीप्लाई होता है बाई बाइनरी फिजन, चाहे चाहे वो आपके डिओडिनम में हो या फिर आपके जेजुनम में हो, वहाँ पे जैसे ही सिस्ट के द्वारा ट्रोफोजोइट जो होता है वो रिलीज होता है तीस मिनट के अंदर, ठीक है, और क्या स्टार्ट हो जाता है, बाइनरी फिजन जो है वो स्टार्ट हो जाता है। बाइनरी फिजन मतलब कि एक से दो बनना, दो से चार बनना, सॉरी दो से चार बनना, चार से आठ बनना, ठीक है। तो इस तरीके से बाइनरी फिजन इनका स्टार्ट हो जाता है। बाइनरी फिजन यानी कि मान लो दो सिस्ट थे, सॉरी दो थे तो कितने बन जाएंगे, चार बन जाएंगे, चार थे तो कितने बन जाएंगे, आठ बन जाएंगे, ठीक है। उसके बाद ये अभी तक आपकी प्रोसेस जो है वो डिओडिनम में चल रही थी। अब वो मल्टीप्लिकेशन होने के बाद वो ट्रोफोजोइट जो है वो एडेयर हो जाता है आपकी कहाँ पे, डिओडिनल म्यूकोसा में जाके, ठीक है। यानी कि जो डिओडिनल के म्यूकोसा है वहाँ पे जाके हैबिटेट जो है इसकी मेनली वही होती है, वहाँ पे जाके वो एडहेयर हो जाता है। और किसके द्वारा होता है, मैंने आपको बताया था कि ट्रोफोजोइट में इस तरीके की सकलिंग डिस्क प्रेजेंट होती है, ठीक है। उन सकलिंग डिस्क के अंदर न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस के अंदर कैरियोसोम होता है, ठीक है। तो ये डायग्राम में मैंने बताया था। तो ये सकलिंग डिस्क के द्वारा जो है वो एडेशन का काम करती है ये, तो ये एडहेयर हो जाता है कहाँ पे जाके, डिओडिनल की म्यूकोसा पे जाके, ठीक है। उसके बाद म्यूकोसा में जाने के बाद ये चला जाता है कहाँ पे, जेजुनम में, ठीक है। जेजुनम जो है वो मिडिल पार्ट है, मिडिल पार्ट में जाने के बाद ये जाएगा देन किसमें, लार्ज इंटेस्टाइन में, ठीक है। सारी प्रोसेस कहाँ पे हो रही थी अभी तक, स्मॉल इंटेस्टाइन में। अब स्मॉल इंटेस्टाइन से लार्ज इंटेस्टाइन में जाएगा तभी तो वो आगे जाके फिर फीसेस के थ्रू पास होके निकलेगा, ठीक है। तो लार्ज इंटेस्टाइन में जाने के बाद ये जो प्रोसेस स्टार्ट होती है हम इसे कहते हैं एनसिस्टेशन। यह है एग्जिस्टेशन और यह है एनसिस्टेशन, ठीक है। एनसिस्टेशन के बाद में क्या होता है, एनसिस्टेशन मतलब कि जो ट्रोफोजोइट है, ट्रोफोजोइट की फ्लैजिला जो होती है वो क्या होने लग जाती है, रेस्ट्रिप्यूट होने लग जाती है। और उसके बाद क्या होना है, यानी कि धीरे धीरे फ्लैजिला जो होती है वो ख़त्म होने लग जाती है, क्योंकि सिस्ट में कोई भी फ्लैजिला नहीं प्रेजेंट होती है, ठीक है। सिस्ट में क्या प्रेजेंट होती है, एक्सोनेम में प्रेजेंट होती है, इस तरीके से चार न्यूक्लियस प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। ये इस तरीके से चार न्यूक्लियस प्रेजेंट होते हैं। तो लार्ज इंटेस्टाइन में ट्रोफोजोइट जाने के बाद में धीरे धीरे वो फ्लैजिला जो होते हैं वो हटने लग जाएंगे और क्या आने लग जाएगी, दो न्यूक्लियाई से कितना डिवाइड हो जाएगी उसकी चार न्यूक्लियाई में, ठीक है। दो न्यूक्लियाई से चार न्यूक्लियाई बन जाएगी, ट्रोफोजोइट के फ्लैजिला जो है वो एब्सेंट हो जाएंगे और ये सिस्ट वाल जो है वो बनने लग जाएगी, ठीक है। जैसे ही ये मैच्योर होगा, सिस्ट जो है वो मैच्योर होगा आपके लार्ज इंटेस्टाइन में, ठीक है, जब एनसिस्टेशन की प्रोसेस चल रही होती है तो जैसे ही ये मैच्योर होगा, ये मैच्योर सिस्ट जो होता है वो फीसेस के थ्रू जो है वो पास हो जाता है, सिस्ट पासेस इन फीसेस, ठीक है। यानी कि जैसे ही वो सिस्ट क्या होगा, मैच्योर होगा, पास हो जाएगा किसके थ्रू, फीसेस के थ्रू। और फीसेस के थ्रू पास यानी कि फीसेस के थ्रू सॉरी पास होगा जैसे ही, तो वो ऐसे इन्वायरमेंट में जाके रह जाएगा जहाँ पे आ, वो मतलब कि रह सके लॉन्ग टाइम तक, ठीक है। और लॉन्ग टाइम तक वैसे भी ज़्यादा तो नहीं रहते हैं। और एक बार में 2000 सिस्ट जो होते हैं वो एक्सक्रीट होते हैं। कितने होते हैं? 2000 होते हैं। बट कंटामिनेटेड करने के लिए मेन को कितने काफ़ी है? केवल 20 से 25 सिस्ट जो है वो काफ़ी है। और एक बार में कितने एक्सक्रीट होते हैं? तो 2000 सिस्ट जो है वो एक बार में लाइफ साइकिल कंप्लीट करके निकलते हैं, ठीक है। और मैं क्या बता रही थी कि ये एडहेयर जो होता है इसका प्रोटीन के द्वारा भी होता है। कुछ प्रोटीन जो है इसकी आ, इसके ऊपर प्रेजेंट होते हैं, जो ट्रोफोजोइट होता है इसकी सकलिंग डिस्क के ऊपर कुछ प्रोटीन प्रेजेंट होते हैं, वो क्या करते हैं, एडिशन का काम करते हैं। और ये प्रोसेस पूरी लाइफ साइकिल की आपको समझ में आई गई होगी। उसके बाद हम देखते हैं इसकी पैथोजेनिसिटी और इसकी क्या पढ़ना है, क्लिनिकल फीचर, ठीक है। क्लिनिकल फीचर और पैथोजेनिसिटी के बारे में पढ़ लेते हैं, उसके बाद में हम देखते हैं इसकी लेबोरेटरी डायग्नोसिस के बारे में, ठीक है। तो इसकी लाइफ साइकिल में ऐसे ज़्यादा समझने जैसा कुछ भी नहीं है, नॉर्मल साइकिल है कि ट्रोफोजोइट जो सिस्ट इंटर होता है, ट्रोफोजोइट का बाइनरी फिजन होता है, देन वो एक्सक्रीट हो जाता है, बस इससे ज़्यादा और कुछ भी नहीं, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं इसकी पैथोजेनिसिटी के बारे में। हम्म तो हम बात करते हैं पैथोजेनिसिटी के बारे में। पैथोजेनिसिटी में क्या हो सकता है? डिस्ट्रप्शन ऑफ इंटेस्टाइन, यानी कि इंटेस्टाइन का डिस्ट्रप्शन हो सकता है, ठीक है। उसके अंदर के जो म्यूकोजा जो है एपिथेलियम लेयर जो बनी हुई है आ, उनका क्या होना है, वो शेड होने लग जाती है या फिर उसका डिस्ट्रप्शन होने लग जाता है। Malabsorption of fat, vitamin B twelve and folic acid, यानी कि क्या होने लग जाता है, फैट का, विटामिन बी ट्वेल्व का और फॉलिक एसिड का एब्जॉर्प्शन जो होता है वो लेक होने लग जाता है, यानी कि उसका एब्जॉर्प्शन जो है वो नहीं हो पाता है, ठीक है। उसकी वजह से वेट लॉस हो जाते हैं, बहुत सारे फीचर्स जो होते हैं वो देखने को मिलते हैं, ठीक है। क्लिनिकल फीचर क्या क्या हो सकते हैं? एसिम्टोमेटिक होता है, मेनली एसिम्टोमेटिक होता है, मान लो फिफ्टी परसेंट या twenty to twenty five percent cases में आपको एसिम्टोमेटिक मिलेगा। और अगर सिम्टोमेटिक है, ठीक है, तो सिम्टम्स में आपको डायरिया मिल सकता है या फिर एब्डोमिनल पेन हो सकता है, वॉमिटिंग हो सकती है, घबराहट हो सकती है, ठीक है। तो ये कंडीशन जो है अगर सिम्टम्स शो हो रहे हैं तो ये सिम्टम्स उसमें शो होंगे, ठीक है। पीरियड, इंक्यूबेशन पीरियड कितना होता है इसका, तो वन वीक टू थ्री वीक, यानी कि एक सप्ताह से तीन सप्ताह तक का इसका इंक्यूबेशन पीरियड होता है, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं लेबोरेटरी डायग्नोसिस के बारे में। लेबोरेटरी डायग्नोसिस में सिस्ट जो है वो किसके थ्रू रिलीज हो रहा था, फीसेस के थ्रू, ठीक है। तो हम डेमोस्ट्रेट भी किसके थ्रू करेंगे, फीसेस के थ्रू, ठीक है। तो या तो फीसेस के थ्रू कर सकते हैं या फिर आप वहाँ पे डिओडिनम में जाके डायरेक्ट फ्लूइड या फिर बायोप्सी के थ्रू आप उसका डेमोन्स्ट्रेशन कर सकते हैं। अगर स्टूल एग्जामिनेशन के थ्रू करते हैं तो कैसे करेंगे, demonstration by saline and आयोडीन माउंट, ठीक है। हम वेट माउंट करते हैं। वेट माउंट में क्या करते हैं, यानी कि एक स्लाइड आती है, इस तरीके से स्लाइड लेते हैं, तो एक तरफ आयोडीन डाल देंगे, एक तरफ सलाइन डाल देंगे, दोनों की प्रोसेस लगभग सेम ही रहती है, ठीक है। तो उसमें क्या है, थोड़ा सा स्टूल का सैंपल लेंगे हम, इसमें डालेंगे, ठीक है, एप्लीकेटर स्टिक से मिक्स करेंगे, मिक्स करने के बाद देन अपन इसकी माइक्रोस्कोपी कर लेते हैं, ठीक है। लेकिन जो ट्रोफोजोइट फॉर्म जो होता है वो केवल किसमें शो होगा आपको, सलाइन माउंट अगर आप करते हो तो, ठीक है। और आयोडीन माउंट अगर करना है तो आयोडीन माउंट में आपका क्या डेमोन्स्ट्रेशन होगा, सिस्ट। क्या डेमोन्स्ट्रेशन करोगे आप, सिस्ट। और ट्रोफोजोइट किस में करोगे, leaf like motility by saline mount, ठीक है। उसके बाद कंसंट्रेशन टेक्निक भी यूज़ करते हैं, बट एक बात और क्या, अगर वहाँ पे यानी कि जो सैंपल है इसकी सॉरी एडिशन की वजह से जो डिओडिनम में है, डिओडिनम में एडिशन की वजह से, एडिशन किसके कारण होता है, सकलिंग डिस्क के कारण, ठीक है। यानी कि वो टाइटली जो होता है वो मतलब बंधा हुआ रहता है डिओडिनम की सरफेस पे, तो वो इजीली क्या है वो मूव होके नहीं चलता, यानी कि रुक रुक के रुक रुक के फिर वो सिस्ट जो है वो फीसस के थ्रू निकलता है, ठीक है। तो टेस्ट जो है वो आपको रिपीट भी कर लेना चाहिए। एक बार अगर आप कर रहे हो नेगेटिव आ रहा है तो नेगेटिव आने के बाद उस टेस्ट को रिपीट कर लो, क्योंकि मैंने आपको बताया कि एडिशन की वजह से वो अच्छे से उससे बाइंड करके रखता है, ठीक है। तो वो धीरे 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 रुक रुक कर सिस्ट जो है वो फीसस के थ्रू निकलता है, ठीक है। कंसंट्रेशन टेक्निक, कंसंट्रेशन टेक्निक जो है उसमें जिंक सल्फेट फ्लोटेशन हम यूज़ करते हैं। जिंक सल्फेट फ्लोटेशन, फ्लोटेशन से समझ में आ रहा है कि फ्लोट करना, यानी कि हम जो टेस्ट लगा रहे हैं उसमें हमारा फीसेस क्या कर रहे हैं उसके ऊपर फ्लोट करेगा, ठीक है। और फ्लोट करने के बाद हम उसको ऊपर से सैंपल को डायरेक्टली ऑब्जर्व कर सकते हैं, ठीक है। और एक होती है फॉर्मेलिन ईथर सेडिमेंटेशन। सेडिमेंटेशन यानी कि सेडिमेंट में हो जाता है, यानी कि वो बैठ जाता है नीचे, ठीक है। तो हम उसका डेमोन्स्ट्रेशन करते हैं सेडिमेंट से सैंपल लेकर, ठीक है। उसके बाद डिओडिनल सैंपल, मैंने आपको अभी बताया कि अगर एडिशन जो है वो बहुत टाइटली होता है, ठीक है, तो उस कंडीशन में हम क्या करते हैं, डायरेक्ट डिओडिनल से सैंपल लेते हैं, ठीक है। वो कैसे लेंगे, in stool examination if negative then aspirate direct duodenal sample, या फिर अगर स्टूल एग्जामिनेशन जो है वो दो बार आपने रिपीट कर लिया उसके बाद भी नेगेटिव आ रहा है तो आप डिओडिनल सैंपल जो है वो लेके इसका एग्जामिन कर सकते हो, ठीक है। Then aspirate direct duodenal sample, यानी कि हम क्या करेंगे, डायरेक्ट डिओडिनल से क्या करेंगे, सैंपल को एस्पायरेट करेंगे या फिर एस्पायरेट यानी कि निकालेंगे, ठीक है, यानी कि फ्लूइड निकालेंगे हम डिओडिनल से, या फिर हम बायोप्सी करके भी ऑब्जर्वेशन इसका कर सकते हैं, ठीक है। मैंने यहाँ लिखा है अगर आप एस्पायरेट करते हो डायरेक्ट डिओडिनल सैंपल से तो आपको उसको कैसे करना पड़ेगा, इंटरोस टेस्ट के द्वारा, ठीक है, या फिर बायोप्सी के द्वारा भी आप कर सकते हो। इंटरोस टेस्ट कैसे लगाते हैं, इसमें हम क्या करते हैं, एक कैप्सूल यूज़ करते हैं, ठीक है, यानी कि इस तरीके का कैप्सूल होता है, जैसे ये हमारा कैप्सूल है, इस कैप्सूल के पीछे एक थ्रेड लाइक इस तरीके की बनी हुई होती है, ठीक है, ये एक फ्लैजिला के जैसा दिखती है, ठीक है। तो ये कैप्सूल के पीछे एक, एक थ्रेड बनी हुई होती है। तो हम क्या करते हैं, पेशेंट को ये कैप्सूल खाने के लिए देते हैं, ठीक है। यानी कि इस, इस थ्रेड को हम यहाँ पे इस तरीके से पकड़ के रखते हैं और कैप्सूल जो है वो पेशेंट के मुंह में डाल देते हैं। पेशेंट के मुंह में डालने के बाद कुछ समय बाद हमने यहाँ लिखा है capsule swallowed by the patient, यानी कि कैप्सूल स्वेलोड यानी कि वो पेशेंट को, पेशेंट जो होता है उस कैप्सूल को स्वेलोड कर लेगा, खा लेगा, ठीक है। And dissolve in intestine relative thread which kept for four to six hour, यानी कि वो जो कैप्सूल है वो चार से छः घंटे आपके इंटेस्टाइन में जाके रहेगा और वो डिसोल्व हो जाएगा आपके इंटेस्टाइनल के फ्लूइड के साथ, ठीक है। Capsule swallowed by patient and dissolve in the intestine, यानी कि वो कैप्सूल आप स्वेलोड करने के बाद आपके इंटेस्टाइन में जाके क्या हो जाएगा, डिसोल्व हो जाएगा। And release thread which kept for, क्या करेगा, उस थ्रेड को रिलीज करेगा। रिलीज करने के बाद which kept for four to six hour, यानी कि चार से वो जो हमारा ये थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर है, ठीक है, ये थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर है, ये बच जाएगा, कैप्सूल डिसोल्व हो जाएगा, ठीक है। इसको हम क्या करेंगे, निकाल लेंगे। जब हम फ्लूइड निकालेंगे तो इस थ्रेड को हम निकाल लेंगे। उसके बाद जो है इसको क्या करेंगे, शेक करेंगे अच्छे से सलाइन के साथ, क्या करेंगे, शेक करेंगे। शेक करने के बाद take a take the fluid and shaken in the saline to release trophozoite and demonstration in the microscopy, ठीक है। यानी कि हम क्या करेंगे, सबसे पहले हमने पेशेंट को क्या दिया, कैप्सूल दिया खाने के लिए। कैप्सूल जो है वो जाके इंटेस्टाइन में क्या हो गया, डिसोल्व हो गया। चार से छः घंटे के बाद में हम क्या करेंगे, इस थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर को निकालेंगे, इसमें से फ्लूइड भी कलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद हम इसको सलाइन में क्या करेंगे, शेक करेंगे, ठीक है। सलाइन में शेक करने के बाद डायरेक्ट हम क्या कर सकते हैं, उसमें टू रिलीज ट्रोफोजोइट, उससे क्या होगा, ट्रोफोजोइट रिलीज हो जाएगा और हम उसका डेमोन्स्ट्रेशन कर सकते हैं बाय माइक्रोस्कोपी, ठीक है। तो ये इंटरोस टेस्ट है, इसे भी हम इसका टेस्ट लगा के इसका डेमोन्स्ट्रेशन कर सकते हैं। या फिर अगर हमें एंटीजन डिटेक्शन करना है तो हम एलाइजा टेस्ट कर सकते हैं। एंटीबॉडी डिटेक्शन के लिए भी हम एलाइजा टेस्ट यूज़ करेंगे, ठीक है। या फिर डायरेक्ट फ्लोरोसेंस एंटीबॉडी टेस्ट भी हम यूज़ करते हैं, डायरेक्ट फ्लोरोसेंस एंटीबॉडी टेस्ट, ठीक है। कल्चर में हम क्या करेंगे, कल्टीवेटेड इन एक्जेनिक मीडिया, यानी कि हम क्या करेंगे, एक्जेनिक मीडिया लेंगे, एक्जेनिक मीडिया में इसका कल्टीवेशन करवाएंगे, ठीक है। कल्टीवेशन करवाने के बाद लाइक जैसे कि डायमंड मीडिया, डायमंड मीडिया क्या है, एक एक्जेनिक मीडिया है जो कि ई हिस्टोलाइटिका के लिए, एंटामीबा हिस्टोलाइटिका के लिए ये भी हम यूज़ करते हैं इस डायमंड मीडिया को, ठीक है। ये वैसे भी रूटीनली यूज जो है वो ये नहीं किया जाता है क्योंकि इसमें जो है गियार्डिया को ऑब्जर्व करना बहुत डिफिकल्टी होती है, ठीक है। तो इसीलिए कल्चर जो है वो रूटीन यूज़ नहीं किया जाता है जियार्डिया के लिए, ठीक है। और मोलिकुलर मेथड हम यूज़ करें तो PCR reaction, sorry polymerase chain reaction जो है हम यूज़ करते हैं पीसीआर, ठीक है। तो ये Giardia lamblia आज हमारा कंप्लीट हो गया है। हम्म, तो मिलते हैं अगले वीडियो में। तो दोस्तों कमेंट करके फीडबैक ज़रूर दें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.